ओम शान्ति आज 29 अउगस्ट 2022 है और आज प्यारे बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदर निया आशादीदी आज बाबा ने कहा मीठे बच्चे तुम्हें अपनी दैवी मीठी चलन से बाब का शो करना है सब को बाब का परिचय दे वर्से का अधिकारी बनाना है जो ग्यान हम सुनते हैं और जो संबंद हमारा शे बाबा से जुड़ता है वो है रूहानी है तो बाबा कितना मीठा है जब उसकी महिमा हम गाते हैं कितना मीठा है वो मीठा प्यारा बाबा हम आत्माओं को अपने संग से ज्यान से मीठा बनाते हैं तो किसी को कैसे पता लगे कि हम शे बाबा के बच्चे हैं जब हमारी चलन इतनी मीठी होगी इतनी रूहानी होगी तब तो लोग समझेंगे हम शे बाबा के बच्चे हैं तो बाबा ने वो बात करें प्रशन है जो बच्चे देही अभिमानी हैं उनकी निशानिया क्या होंगे वो बहुत-बहुत मीठे लवली होंगे वो श्रीमत पर अक्यूरिट चलेंगे वे कभी किसी काम के लिए बहाना नहीं बनाएंगे सदा हांजी करेंगे कभी ना नहीं करेंगे जबकि देभिमानी समझते हैं ये काम करने से मेरी इज़ट चली जाएगे देही अभिमानी सदा बाप के फर्मान पर चलेंगे बाप का पूरा रिगार्ड रखेंगे कभी क्रोध में आकर बाप की अवग्या नहीं करेंगे उनका अपनी देह से लगाव नहीं होगा शिफ बा अपने पुन्य का खाता बढ़ाएंगे और अपने भविष्य को उज्वल बनाएंगे गीत है भोले नाद से निराला ओम शान्ती इतनी सारी बड़ी दुनिया है इसमें भारत खास और यॉरप आम कहें क्योंकि भारत तो प्राची नहीं है ये तो समझते हैं असुल भारत ही था सब धरम वाले ये तो जानते ही हैं कि हम एक दो के पिछाड़ी आएं हैं हमारे आगे भारत ही था ये तो समझ की बात है ना तुम बच्चे जानते हो कि भरोबर भारत ही प्राचीन है उस समय भारत ही बहुत धनवान था तो स्वर्ग कहा जाता था इस समय तो कोई मनुष्य मात्र बाप को जानते ही नहीं सिवाए तुम बच्चों के सो भी नंबर वार पुरशारत अनुसार फिर बाबा ने कहा कि अब तुम बच्चों को ही बाप का शो करना है फादर तो अपना शो नहीं कर सकता फादर तो बाहर नहीं जाएगा तुम बच्चों को ही बाप का परिचे देना है मेरी बाबा कहते है कि मैं कौन हूँ, मिने अपना परीचिया आप बच्चों को दिया है, अब आप बच्चों का करतावे हैं, आगे इस परीचे को आगे बढ़ाना बाबा ने कहा कि ये भी समझते हैं कि बेहत का बाप स्वर्ग का रचाईता है उनको अगर जानते तो आस्चर्य लगता है हम भगवान के बच्चे दुख में आईरनेज में क्यों ये प्रशन भी तुमको पूछना है पहला प्रशन पूछना है तुम्हारा परमपिता परमात से क्या संबंद है पूछने वाले को तो जरूर मालूम है और कोई भी पूछता नहीं क्योंकि मालूम नहीं है तुम कोई से भी पूछ सकते हो ये तो कौमन रीती से सब कह देते हैं इश्वर सर्व्यापी है परंतो सर्व्यापी का तो कोई अर्थी नहीं है तो सिंपल आंस सर्व्यापी है सर्व्यापी के सारी स्टोरी खतम हो जाती है तुम्हारी समझ में आता है हम पारलौकेक मात पिता के बने हैं ये ज्ञान की बाते हैं अभी यहां चलती हैं सत्यूग में नहीं चलती वहां तो न ज्ञान है न ज्ञान है ज्यान देने वाला वहां कोई है ने ज्यान से तु प्रालब्द पाली तुम अभी ज्यान से प्रालब्द पा रहे हो नंबर वार पुरशारत अनुसार फिर बाबा ने कहा कि देही अभिमानी के बारे में बाबा ने कहा कि देही अभिमानी के बारे में ग्यान से प्रालब्द पानामाना ग्यान से जब हम लोग ग्यान युक्त कर्म करते हैं उससे हमें श्रेश्ट फल मिलते हैं उसको बाबा कहता है प्रालब्द फिर बाबा ने कहा श्रीमत पर न चलने वाले को बाप कभी अपना बच्चा कह नहीं सकते हैं बाहर से भल बच्चे बच्चे कहते हैं परंतु अंदर में समझते हैं कि ये ना फर्मान बरदार हैं ये क्या पद पाएंगे बाब दादा दोनों समझ सकते हैं श्रीमत पर अमल नहीं करते दे अभिमान के कारण श्रीमत पर चलते नहीं है तो इसको हम क्या कहेंगे बाबा ने कहा कि वो बच्चे नहीं कहला सकते बहले बाबा बाबा ने कहा जो श्रीमत का पालन ने करते वो बच्चे नहीं है देखे हम मात्पिता के हैं, तो मात्पिता का अगर कहना ही नहीं हम मानते हैं, तो किस हिसाब से हम मात्पिता के बच्चे हैं, इसले ही बाबा केते हैं, जो बच्चे श्रीमत नहीं मानते हैं, वो मेरे बच्चे नहीं है, अभी तो तुम देही अभी मानी बन रहे हो, कोई तो सिर्फ त तमो प्रधान से तमो तक आये हैं, सिर्फ प्रधानता निकली हैं, कोई रजो तक पहुचे हैं, सतो में कोई आये हैं, ऐसे नहीं कि धीरे धीरे आते जाएंगे, कब तक धीरे धीरे चलते रहेंगे, देही अभिमानी को कभी देह का अभिमान नहीं रहेगा कि मैं ये काम क्यो यानि जो आत्मा है इसको आप और स्पष्ट करें जो रजो तक या सतो तक पहुंची है कुछ सतो तक ही रहेंगी और कुछ सतो प्रधान तक जाएंगी ऐसा पुर्शार्त करेंगी तो सतो प्रधान तक जाएंगी अदरवाइस वो सतो तक रहेंगी या सिर्फ प्रधान निकल तुम पाकिस्तान में थे तो बाबा भी बच्चों को सिखाने के लिए सब काम करते थे कि दे अभिमान न रहे, दे अभिमानी बनने से सत्या नाश हो जाता है, बाहर में जो प्रजा बनने वाले उनसे भी गिर पड़ते हैं, प्रजा में जो साउकार बनेंगे उनको भी नौक जाकर चाकर मिलेंगे, यह तो और ही जाकर नौकर चाकर बनते हैं, इससे तो वह साउकार अच्छे ठहरे न, बुद्धी से काम लेना चाहिए, यह बाबा ने बताया है, कि घर में रहकर, बाबा की यग्य में रहकर के, शुरीमत का पालन ने करते हैं, उलंगन करते हैं, यह अच्छे धनवान बन जाते हैं, यह जो समर्पित नहीं होते हैं, जो घर पर नहीं रह रहे हैं, और जो बाहर से मदद कर रहे हैं, वो धनवान बनेंगे, और जो बच्चे बनके मदद नहीं करते हैं, तो वो नौकर चाकर बनेंगे, क्योंकि वो घर के अंदर तो रहते हैं जो धन्वान लोग है, सावकार, वो घर के अंदर प्रवेशनी करेंगे, यह समर्पित हुए हैं, नौकर चाकर हैं, यह घर में प्रवेशनी करेंगे, तो बावा ने कहा, कि उन्हों को नौकरी करने की दरकार नी रहती है, जो धन्वान है, यहां तो नौकरी करनी पड़ती है पिछाडी को करके राज्य भागे मिलेगा सजा तो खानी पड़ती है दोनों को जो साहुकार बनेंगे या जो नौकर बनेंगे फिर बाबा ने कहा कि यहां तो बच्चों को श्रीमत पर चलना पड़े नहीं तो माया बड़ा धोका देने वाली है जट दे अभिमान आ जाता है फिर बाबा ने कहा कि बाबा कहते हैं अगर हमसे आकर पूछो तो जट बताएंगे तुम फरमान बरदार हो वह नहीं बाबा ने हम बच्चों को कहा कि तुम्हारी है माया के साथ गुप्त युग अगर तुम बाब को याद नहीं करेंगे तो माया का थपड लग जाएगा तुफान आएगा बाब कहते हैं अभी तुम्हारा मुख है उस तरफ और पैर है इस तरफ हमेशा याद करते रहना चाहिए नई दुनिया को पिर बाबा ने का तुम बच्चों को विशाल बुद्धी बनी तुम बच्चों की अब विशाल बुद्धी बनी है तुम मूल वतन सुक्षम बतन स्थूल वतन और ये सारा चक्र कैसे फिरता है इसे जानते हो इसको विशाल बुद्धी व बेहत की बुद्धी कहा जाता है बाबा ने कहा कि तुम छोटी सी जगह में कॉलेज खोल सकते हो तुमको सिफ रास्ता बताना है अंधों की लाथी बनना है जगाना पड़ता है बाप और वर्से को याद करो तो बस तुम्हारा बेडा पार आज बाबा ने वर्दान दिया ग्यान गुण और शक्तियों से संपन बन दान करने वाले महादानी भव सारे दिन में जो भी आत्मा संबन संपर्क में आए उसे महादानी बन कोई न कोई शक्ती का ग्यान का गुणों का दान दो दान शब्द का रुहानी अर्थ है सही योग देना आपके पास ग्यान का खजाना भी है तो शक्तियों और गुणों का खजाना भी है तीनों में संपन बनो एक में नहीं कैसी भी आत्मा हो गाली देने वाली हो निंदा करने वाली भी हो उसे भी अपनी वृत्ती वस्थिती द्वारा गुण दान दो गुणों का दान दो शुब भाव नहीं दीचे काम नहीं दीचे जो आप गुणों को दे सकते हैं और स्लोगन है जो एक बाप से प्रभावित है उन पर किसी आत्मा का प्रभाव पर नहीं सकता बाभाव से प्रभाव से प्रभाव से प्रभाव से प्रभाव से प्रभाव स के आज के मधुर महावाकियों का स्पष्टिकरन, यदि आपके मन में कोई सवाल है, तो मेसेज या वाटसाप मेसेज करें डबल एट टू सिक्स फाइव डबल नाइन थी जिरो नाइन पर, ओम शांति.